हेलो दोस्तों, welcome to accounting seekho। दोस्तों, आज की यह वीडियो भी हमारी Business Organisation के बारे में है और आज की इस वीडियो में हम समझेंगे forms of business organisation. Business organisation की कौन-कौन सी फॉर्म्स होती हैं या कौन-कौन से बिजनेसेस होते हैं, किन-किन तरीके से बिजनेस किया जाता है। तो आज की इस वीडियो में हम इन बिजनेसेस को शॉर्ट में समझेंगे। आगे की आने वाली videos में हम इनको एक-एक करके डिटेल में समझेंगे। दोस्तों, Business Organisation में गुड्स या सर्विसेज प्रोड्यूस की जाती हैं जो एक कस्टमर की ज़रूरतों को पूरा करती हैं, उनकी नीड एंड वांट्स को वे सेटिस्फाई करती हैं। तो इस तरह पहले जब बिजनेस किया जाता था तो वह बहुत ही छोटे लेवल पर किया जाता था और वह बहुत ही आसान था, जहां जो उस बिजनेस का मालिक होता था वही उसका करता धरता होता था, मतलब सारी चीज़ें वह खुद करता था। अपने उस बिजनेस के लिए कैपिटल इकट्ठा करना, उसे चलाना, सारे काम वो खुद करता था और प्रोडक्शन जो होता था वह बहुत ही छोटे लेवल पर किया जाता था। पर आजकल Business Organisation की हमें अलग-अलग फॉर्म्स देखने को मिलती हैं। एक बिजनेस का ओनर बिजनेस शुरू करने से पहले यह डिसाइड करता है कि उसे किस तरीके का बिजनेस करना है, तभी वह यह समझ पाएगा कि उसे क्या और कितने पेपर वर्क की ज़रूरत है, बाद में उसे कितने टैक्सेस पे करने पड़ेंगे, उसकी लाइबिलिटीज़ क्या-क्या होंगी, कौन-कौन से रूल्स रेगुलेशंस को फॉलो करना होगा, पॉलिसीज़ क्या-क्या होंगी। इस तरह बिजनेस वर्ल्ड में बहुत सी फॉर्म्स होती हैं, पर जो most common form of business हैं उन्हें हम आज की इस वीडियो में समझेंगे। इसमें सबसे पहला है sole proprietorship. जैसा कि इसके नाम से ही पता चल रहा है कि सोल मीन्स अकेला, प्रोप्राइटर मीन्स ओनर। तो जो अकेला ओनर होता है, जो अकेला बिजनेस करता है, वही सारे डिसीजंस को लेता है, सारी चीज़ों वही मैनेज करता है। इस तरह वह अकेला ही पर्सन होता है जो अपनी स्किल के बेसिस पर उस बिजनेस को चला रहा होता है। तो इसी को हम sole proprietorship कहते हैं। यह जो बिजनेस किया जाता है यह स्मॉल स्केल पर किया जाता है, छोटे लेवल पर किया जाता है, ताकि जो वह अकेला पर्सन है जो उस बिजनेस को शुरू किया है वह उसे अच्छे से मैनेज कर पाए। अब क्योंकि बिजनेस अगर बड़ा होगा तो वह एक पर्सन उसे मैनेज नहीं कर पाएगा। इस तरह के बिजनेस में किसी भी तरह की कोई फॉर्मेलिटीज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, जैसे किराना शॉप, मेडिकल शॉप या स्टेशनरी शॉप, ये सारे sole proprietorship बिजनेस कहलाएंगे। तो इसमें किसी भी तरह की कोई फॉर्मेलिटीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अगर ज़रूरत पड़ती भी है तो इसमें बस एक रजिस्ट्रेशन होगा और कुछ नहीं। या दूसरा है हमारा पार्टनरशिप, पार्टनरशिप बिजनेस। जब दो या दो से ज़्यादा लोग मिलकर एक पार्टनर बनकर किसी बिजनेस को चलाते हैं, शुरू करते हैं और सारे खर्चे उठाने के लिए, लॉस को सहने के लिए राज़ी होते हैं, सहमत होते हैं। अगर इस बिजनेस से प्रॉफिट होता है तो इस प्रॉफिट को वे आपस में बांटते हैं और अगर कोई लॉस होता है तो वे लॉस को भी बियर करते हैं। तो इसे पार्टनरशिप फर्म कहा जाता है।
इसमें एक पार्टनरशिप डीड बनती है जिसमें सारे टर्म्स एंड कंडीशन लिखे होते हैं। मींस एक एग्रीमेंट होता है ताकि आगे चलकर कोई दिक्कत ना हो, कोई लड़ाई झगड़े या कोई बहस ना हो। तो इस तरह इसमें सारी चीज़ें पहले से ही क्लियर रहती हैं। तीसरा है ज्वाइंट हिंदू फैमिली बिजनेस। यह बहुत ही पुराना है, जो हिंदू लॉ के द्वारा गवर्न किया जाता है, फॉलो किया जाता है। इसमें एक परिवार के लोग मिलकर किसी बिजनेस को आगे बढ़ाते हैं, उसे चलाते हैं। उनकी जनरेशन जो आती हैं वो इस बिज़नेस को आगे बढ़ाती हैं और इस तरह से तीन जनरेशन उस बिज़नेस की मेंबर रह सकती हैं। इसे hindu undivided family या एच यू एफ भी कह सकते हैं। फोर्थ हमारा बिजनेस है कोऑपरेटिव सोसाइटी। इसमें जैसे किसी सोसाइटी के मेंबर्स आपस में मिलकर काम करते हैं, सारे मेंबर्स एक दूसरे के बारे में ही सोचते हैं, अपने मेंबर्स के भले के लिए वो सोचते हैं। इसमें एक कॉमन पर्पज़ के लिए, वेलफेयर के लिए मिलकर काम करना ही मुख्य उद्देश्य होता है। कोई कॉमन प्रॉब्लम जो होती हैं उन्हें सॉल्व करने के लिए, उन्हें दूर करने के लिए इसी उद्देश्य से, इसी पर्पज़ से वो बिजनेस को चलाते हैं। नेक्स्ट और लास्ट है joint stock company. यह एक सेपरेट लीगल एंटिटी होती है। इस जॉइंट स्टॉक कंपनी को कंपनीज एक्ट 2013 के अकॉर्डिंग फॉलो किया जाता है। पहले कंपनीज एक्ट 1956 था, जो अब 2013 हो गया है। इसमें इस कंपनी के जो ओनर होते हैं वह शेयर होल्डर्स होते हैं, जो उसके शेयर को परचेज़ किए होते हैं। कैपिटल का वह हिस्सा जो छोटे-छोटे हिस्सों में, पार्ट्स में बांटा जाता है, या छोटा हिस्सा एक शेयर कहलाता है। जो यह शेयर परचेज़ करता है वह उस कंपनी का शेयर होल्डर कहलाता है। तो इस तरह इसके जो ओनर्स होते हैं वह शेयर होल्डर्स होते हैं जो उस शेयर को परचेज़ किए होते हैं, और इस कंपनी को बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ही मैनेज करते हैं, जिसे यह जो शेयर होल्डर्स होते हैं यही इलेक्ट करते हैं, उनका चुनाव करते हैं। तो जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स होते हैं यही सारी चीज़ों को मैनेज करते हैं। इन्हें मैनेजर्स या डायरेक्टर्स के नाम से भी हम जानते हैं। तो दोस्तों बस आज की वीडियो में इतना ही। आगे आने वाली videos में हम इनको डिटेल में समझेंगे। अगर Business Organisation की आप और भी videos देखना चाहते हैं तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर इन्हें देख सकते हैं।